हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का XPclasses में। मेरा नाम है मुकुंद। कक्षा 12 गणित के अंतर्गत हम लोग अध्याय 9 की तैयारी कर रहे थे, जिसके मैंने आपको Exercise 9.2 तक कंप्लीट करा दिया था। 9.1 एंड 9.2 जिसके एग्जाम्पल, कॉन्सेप्ट और एक्सरसाइज मैं कंप्लीट करा चुका हूँ। अध्याय 9 यानी कि आपका अवकल समीकरण, और अगर आपने अध्याय 9 चैप्टर 9 Differential Equations के पुराने वीडियो नहीं देखे हैं तो आप कक्षा 12 गणित की प्लेलिस्ट जरूर चेकआउट कीजिएगा, जिसके अंतर्गत आपको पुराना कोर्स मिल जाएगा। इसके अलावा वहां पर आपको कक्षा 12 गणित की प्लेलिस्ट के अंतर्गत आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की एक सीरीज भी मिलेगी फुल क्रैश कोर्स के नाम से, उसको जरूर चेकआउट कीजिएगा, क्योंकि वो आपका, अ, बोर्ड एग्जाम को ध्यान में रखते हुए वीडियो बनाए गए हैं, जिसमें आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए हुए हैं। यदि आप वो देखते हैं तो इससे आपकी तैयारी बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो सकती है, तो उसको जरूर एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। और यदि आपने पुराने वीडियो नहीं देख-, देखे हैं तो वहाँ से आप कक्षा 12 गणित की प्लेलिस्ट से पुराने वीडियो भी देख सकते हैं। इस वीडियो लेक्चर के अं-, अंदर हम Exercise 9.3 का Part~1 का कवर करने वाले हैं, यानी Exercise 9.3 के जो एग्जाम्पल और कॉन्सेप्ट है वो सारा इस वीडियो लेक्चर के अंतर्गत बात करेंगे। साथ ही यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिएगा। वीडियो में आपको हर हाल में एक ना एक कमेंट्स जरूर करना है और आपको बताना है कि ये जो वीडियो लेक्चर आपको मिलते हैं ये आपके लिए कितने ज़्यादा यूजफुल साबित होते हैं। और अगर आप लाइव पढ़ना चाहते हैं तो हमारी एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर प्ले स्टोर में सर्च कीजिए XPclasses, वहां से भी आपको हमारी एप्लीकेशन मिल जाएगी, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं और लाइव क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंतर्गत आपको पीडीएफ नोट सॉल्यूशन और एक डेडिकेटेड व्हाट्सएप ग्रुप प्रोवाइड किया जाता है, ताकि आपको कोई भी डाउट हो तो वहाँ पर आप अपनी डाउट पूछ सकते हैं, क्यूरी आप अपनी कवर कर सकते हैं। और ज़्यादा देर ना लगाते हुए इस एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं। Exercise 9.3 का Part~1 देखते हैं। आगे देखते हैं, और आपको यहाँ पर अब आप ये दो टॉपिक दिए हैं, क्या कि दिए हुए व्यापक हल वाले अवकल समीकरण का निर्माण, ठीक है, यानी formation of a differential equation whose solution is given. तो कुछ इस प्रकार से आपको दिया रहेगा। मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाने की बात करता हूँ, ज़्यादा इसमें कुछ करने के लिए है नहीं अपने पास। सवाल बहुत ही ज़्यादा सिंपल रहने वाले हैं। देखिए क्या है कि आपको समीकरण दे दिया x square plus y square plus two x minus four y plus y बराबर जीरो। अब ये आपको देख के क्या दिख रहा, अगर आपने कक्षा 11 में चैप्टर नंबर 11 शंकु परिच्छेद यानी कॉनिक सेक्शन पढ़ रखा है तो आपको समझ में आना चाहिए कि यह एक वृत्त है। किस तरीके का, कि एक ऐसे वृत्त का समीकरण है जिसका केंद्र आपको माइनस एक दो और त्रिज्या एक इकाई है, ठीक है। इसको आपने समीकरण नंबर 1 मान लिया है। समीकरण 1 का x के सापेक्ष आप अवकलन करेंगे और यहां से आप अवकल समीकरण बना देंगे। सिंपल बात है, बहुत ही सिंपल चीज है। अब मुझे आप कमेंट्स करके बताइए कि आपने कक्षा 11 का चैप्टर नंबर 11 पढ़ रखा है। कक्षा 11 का चैप्टर नंबर 11 में जो वहां पर वृत्त का समीकरण, देखो एक तो इस तरीके से बताया जाता है आपको वृत्त का समीकरण x माइनस एच का whole square plus y minus k का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, एक समीकरण आपको ये बताया जाता है, ठीक है।
कक्षा 11 के चैप्टर नंबर 11 में आपको मैं याद दिलाने की कोशिश करूं। और दूसरा ये वाला जो समीकरण आप देख रहे हैं, ये वाला फॉर्मेशन, तो इस वाले में क्या होता था अभी x square plus y square plus two g x plus two f y plus c बराबर जीरो, जहां पर जो केंद्र होता था, केंद्र भैया minus g and minus f होता था, और जो त्रिज्या होती थी, अगर मैं त्रिज्या की भी बात कर लूं, ठीक है, तो जो त्रिज्या की वैल्यू होती थी वो होती थी आपकी under root of g square plus f square minus c, ठीक है। कक्षा 11 चैप्टर नंबर 11 कॉनिक सेक्शन शंकु परिच्छेद में ये सारी चीजें मैंने वहां पर आपको सिखाई हैं। कमेंट्स करके बताइए क्या आपने ये चैप्टर पढ़ा है, आप मुझे बताइए कि आपने क्या ये चीजें पढ़ी हैं कि नहीं पढ़ी, ठीक है ना। क्योंकि देखो जो आपने पढ़ पढ़ लिया है उसका कहीं ना कहीं आपको इस्तेमाल तो आगे करना ही कर, पड़ेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये एक वृत्त का समीकरण है जिसका केंद्र माइनस एक दो और त्रिज्या आपने एक इकाई देख रखी है, ठीक है। अब इसका अगर आप अवकल समीकरण बनाते हैं तो x के सापेक्ष आपको पता हो अवकलन करेंगे, और जब x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो यहाँ से मिलेगा two x plus two y and d y upon d x, two x का हो जाएगा प्लस का टू माइनस फोर वाई का हो जाएगा four and d y upon d x, चार का निकलेगा जीरो बराबर जीरो। अब d y upon d x जो है वो कॉमन निकाल लेंगे, और जो कि जो भी कुछ आपका पार्ट बचा है, कौन सा part, two x and plus two, इसको आप पक्षांतर कर लीजिए सिंपल। तो यहाँ से आपने d y upon d x को कॉमन निकाला और ये हो गया भाई कॉमन निकालने के बाद टू वाई माइनस का फोर और पक्षांतर करने पर माइनस टू एक्स माइनस का टू। अब यहाँ पर आप भाग दे देंगे, so d y upon d x बराबर क्या, माइनस दो कॉमन निकाल लो तो ये हो जाएगा एक्स वन अपॉन में यहाँ पर इसमें भाग हो रहा था माइ टू वाई माइनस का फोर, ठीक है। तो यहाँ से भी आप माइनस दो कॉमन निकाल सकते हैं, d y upon d x बराबर माइनस दो and x plus one upon minus दो कॉमन निकालेंगे तो ये हो जाएगा माइनस वाई प्लस का टू, ठीक है। अब सिंपली माइनस दो माइनस दो यहाँ पर आप कैंसिल आउट कर रहे हैं, माइनस दो और माइनस दो ये कैंसिल आउट हो गया। तो यहाँ से अब आपने अवकल समीकरण क्या बोल दिया कि d y upon d x बराबर x plus one upon two minus y. अब टू माइनस वाई और साथ ही यहाँ पर आप ये भी बता सकते हो कि भाई y की वैल्यू दो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपने y का मान दो रख दिया तो नीचे जीरो बन जाएगा हर में, और हर में जीरो बनना नहीं चाहिए क्योंकि उस स्थिति में ये पूरा अपरिभाषित हो जाता है। तो जहां y not equal to two. तो इस तरीके से आपको कहेगा कि वृत्त का समीकरण दे देगा इस तरीके से, या फिर मान लो इस प्रकार से आपका वृत्त का समीकरण उसने दे दिया। मान लेते हैं यहाँ पर एक प्रकार वृत्त का समीकरण x square plus y square बराबर आर स्क्वायर दे दिया, आपको पता है ये भी एक वृत्त का समीकरण है। तो इसका अगर आपने अवकलन किया तो अवकलन करने के बाद कुछ आपको सिस्टम इस प्रकार से निकल के आ जाएगा। इसमें अगर आपने अवकलन किया और इसका आपने बनाया एक्स प्लस वाई D y upon d x बराबर जीरो निकल के आ जाएगा। इसके अलावा रेखा के समीकरण की भी वो बात कर सकता है कि y equal to m x plus c, y equal to m x plus c. तो अगर आपने एक बार अवकलन किया, ध्यान दीजिएगा, एक बार अवकलन किया तो d y upon d x बराबर m मिलेगा, लेकिन आपको अचर पद हटाना है, ध्यान रखिएगा। अचर पद हटाने के लिए आप d two y upon d x square बराबर जीरो ले लेंगे। तो इस तरीके से चीज़ें आपकी यहाँ पर घटित होती हैं। आगे देखते हैं, जैसे मैंने आपसे कहा कि एनसीईआरटी में आपके यहाँ दो टॉपिक इसमें दिए हैं, तो दोनों टॉपिक को देख लेते हैं। दूसरा टॉपिक, टॉपिक ये रहा आपका, और बताने के लिए इसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं है, सवाल बहुत ही ज़्यादा सिंपल रहेंगे। किस तरीके से करना है देख लीजिए कि आपको कह रहा है कि दिए हुए वक्रों के कुल को निरूपित करने वाले अवकल समीकरण के निर्माण की प्रक्रिया, यानी कि procedure to form a differential equation that will represent a given family of curve, ठीक है, या कर्व्स, इस बारे में बात करना है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर आपका जो टॉपिक रहेगा वो ये रहेगा कि आपको एक समीकरण देगा और उस समीकरण से आपको अवकल समीकरण बनाना है, सिंपल बात है। अब यहाँ पर ध्यान क्या रखना है कि जितने उसमें, देखो वो आगे हम बात कर लेते हैं, लेकिन इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि जितने आपके अ, अचर पद रहेंगे, आर्बिट्री कांस्टेंट, जितने भी आपके अचर पद रहते हैं उतने ही बार आपको एक अवकलन करना पड़ता है बेसिकली, ठीक है। यानी अगर मैं बात करूं दोनों ही टॉपिक को मैं सरल भाषा में बताऊं, एक टॉपिक ऊपर निकला, ठीक है, और एक टॉपिक ये रहा, तो दोनों ही टॉपिक को अगर मैं सरल भाषा में करूं तो ये आया बेसिकली आप अवकल समीकरण बना रहे हैं। तो अवकल समीकरण बनाना यानी कि formation of a differential equation. तो अवकल समीकरण बनाने की निम्न दो विधियां हैं, एक तो सीधे परिभाषा द्वारा और दिए हुए समीकरण से स्वेच्छ अचरों के विलोपन द्वारा, ठीक है। सीधे परिभाषा द्वारा ये आपके क्वेश्चन ज़्यादा कुछ खास नहीं होते, ठीक है। आपको जो लगाना है बेस, काम काम की जो चीज़ है आपकी वो है दिए हुए समीकरण से स्वेच्छ अचरों के विलोपन द्वारा, बस ये है आपका मेन मतलब की चीज़। तो अगर मैं बात करूं सीधे परिभाषा द्वारा यानी direct form from the definition, direct from the definition, तो कभी-कभी कुछ ऐसे कथन दिए होते हैं जिन्हें सीधे ही अवकल समीकरणों में बदला जा सकता है। ये आपका अपना कोई खास मतलब की बात नहीं, मेन मतलब का ये है कि दिए हुए समीकरण से स्वेच्छ अचरों के विलोपन द्वारा, यानी by eliminating arbitrary constant from the given equation, बस ये अपना मेन काम की चीज होगी। तो वहां पर समीकरण में जितने आपके अचर पद होंगे उनको अपन को विलोपन करना है, बेसिकली मेन काम अपना ये रहेगा, ठीक है। तो किसी, अब जरा ये ध्यान देना, किसी वक्र कुल को निरूपित करने वाले अवकल समीकरण की कोटि उतनी ही होती है, ठीक है। ये चीज ऊपर भी हो चुकी है कि कोटि उतनी ही होती है जितने उस वक्र कुल के संगत समीकरण में स्वेच्छ अचर होते हैं, ठीक है। तो यहां पर मेन पॉइंट क्या है आपकी कि कोटि उतनी ही होती है जितने स्वेच्छ अचर होते हैं, बात को ध्यान रखिएगा, अवकल समीकरण की कोटि उतनी ही होती है जितने समीकरण में स्वेच्छ अचर होते हैं। ये चीज आपकी मेन है, ध्यान रखिएगा इस बात को। तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। और आपको ये कह रहा है कि उदाहरण नंबर चार में वक्रों के कुल y बराबर mx को निरूपित करने वाले अवकल समीकरण को ज्ञात कीजिए, जबकि mx स्वेच्छ अचर है। बहुत ही सिंपल चीज है, ठीक है, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि कोटि उतनी ही होती है जितने स्वेच्छ अचर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कितने स्वेच्छ अचर हैं, एक स्वेच्छ अचर है, तो कोटि कितनी रखेंगे, एक रखेंगे, समझना बात को। तो यहाँ से y equal to M x दिया है, ठीक। अब y बराबर mx क्या है, एक रेखा का समीकरण है। वक्रों की बात करें ना, वक्रों के कुल, तो वक ये किस तरीके का है, रेखा का समीकरण है, y equal to M x, ठीक है। So y equal to M x, और एक ऐसा आपका रेखा का समीकरण है जो आपके ओरिजिन यानी मूल बिंदु से होकर जाएगा, y equal to M x. तो एक बार अवकलन करेंगे, so d y upon d x बराबर हमें क्या मिल जाएगा, x, m मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि अवकलन करने पर x का हो जाएगा वन और m तो बाहर निकल आएगा, कांस्टेंट पद है तो बाहर निकल आएगा। अब क्या करेंगे भाई, m बचा है, m को आपको हटाना है, m हटेगा तो m कैसे हटेगा, यहाँ से हट जाएगा। M की आप कुछ नहीं वैल्यू रख देंगे तो y अपॉन एक्स है, अब m की वैल्यू उठा के रख दीजिए तो अचर पद हट जाएगा आपका, dy upon d x बराबर y अपॉन एक्स, कैची गुणा कर लेंगे, so x d y upon d x बराबर y, और चाहो तो आप y को भी इस तरह पक्षांतर कर सकते हैं। सो यहाँ से आप कह देंगे x d y upon d x minus y बराबर जीरो, ठीक है। तो ये आपको वक्र दिया था, यानी कि ये जो, ये जो रेखा का समीकरण है y equal to M x, इसके लिए आपने अवकल समीकरण इतना निकाल के दिखा दिया। कुछ ये करना पड़ता है, इसमें क्या करना पड़ता है बेसिकली कि जो आपका अचर पद है उसका विलोपन भी हो जाए, जितने अचर पद हैं उतनी ही कोटि का आपका अवकल समीकरण निकल के आया। तो एक अचर पद था तो एक कोटि का आपने अवकल समीकरण बना के दिखा दिया, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही। आगे बात करते हैं, आपको उदाहरण नंबर पाँच दिया है कि वक्रों के कुल y बराबर a sine x plus b। अच्छा, वक्रों के कुल, यहाँ पर कुल का मतलब टोटल से नहीं है, फैमिली से यानी परिवार से। कुल का अर्थ हुआ परिवार यानी मैं फैमिली यानी उस कर्व के मेंबर, ठीक है। तो y बराबर a sine x plus b एक आपका कर्व है जिसमें a और b स्वेच्छ अचर हैं को निरूपित करने वाले अवकल समीकरण को ज्ञात कीजिए। सबसे पहली बात ये आपको ध्यान रखना है, देखो अवकल समीकरण होगा उसमें आपका आर्बिट्रेरी कांस्टेंट यानी स्वेच्छ अचर पद होंगे नहीं, पहली बात। दूसरी बात, कितने अचर पद दिए भाई, दो अचर पद दिए, तो जब दो अचर पद दिए तो अवकल समीकरण की कोटि कितनी होगी, दो होगी। जब दो कोटि होगी तो आपको पता है कितनी बार अवकलन करना है, दो बार अवकलन करना है, सिंपल बात। तो यहां पर अगर मैं बात करूं, जो वक्र दिया है, फलन दिया है y बराबर a sine x plus b। अब जैसा मैंने आपसे कहा कि दो बार अवकलन करना है तो सिंपली दो बार अवकलन कीजिए, तो dy D y upon d x बराबर कितना निकलेगा, ए, और साइन एक्स प्लस बी का हो जाएगा भाई cos x plus b, then x plus b का करेंगे तो वन प्लस जीरो निकलेगा, इतना ही निकलेगा। तो यहाँ से ये आप कह रहे हैं a cos x plus b बन जाएगा। अब इसका एक बार फिर से अगर अवकलन करेंगे तो d two y upon d x square बराबर a cos x plus b का अवकलन करेंगे तो ए आएगा, कॉस का होता है भाई माइनस का साइन एक्स प्लस बी, ठीक है, और, अ, एक्स प्लस बी का फिर से करेंगे तो आएगा वन प्लस जीरो, तो यह आ जाएगा minus a sine x plus b, इतना निकल के आएगा। और आपको पता ये वैल्यू क्या है भाई, a sine x plus b और कुछ नहीं वाई है, तो उठा के वैल्यू वाई पुट कर देंगे। So d two y upon d x square बराबर माइनस का वाई, वाई का पक्षांतर कर लीजिए, so d two y upon d x square plus y बराबर जीरो मिल गया, ठीक है। तो इस तरीके से करना था, कोई दिक्कत नहीं, बहुत ही सिंपल सवाल है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल सवाल है, इस तरीके से हो गया। उदाहरण नंबर छः देखते हैं। आपको कह रहा है ऐसे दीर्घवृत्तों के कुल को निरूपित करने वाला अवकल समीकरण ज्ञात कीजिए जिनकी नाभियां एक्स अक्ष पर हैं तथा जिनका केंद्र मूल बिंदु। तो आपको भाई दीर्घवृत्त का समीकरण याद होना चाहिए, जो कि आपने कक्षा ग्यारह में चैप्टर नंबर ग्यारह में पढ़ रखा है कि दीर्घवृत्त का समीकरण होता है आपके पास x square upon a square plus y square upon b square बराबर कितने अचर पद हैं, दो अचर पद हैं। तो अवकल समीकरण के जो आ, को, वो निकलेगा, अवकल समीकरण जो आपका बनेगा उसमें कोटि कितनी होनी चाहिए, दो होनी चाहिए, ठीक है। इसका मतलब दो बार आपको अवकलन करना है। तो यहाँ पर सिंपली दो बार अवकलन करेंगे तो ए स्क्वायर और बी स्क्वायर कांस्टेंट पद हैं, तो एक्स स्क्वायर का निकलेगा भाई two x upon a square और वाई स्क्वायर का निकलेगा two y upon b square and y है तो d y upon d x और वन का हो जाएगा भाई जीरो, ठीक है। देन इसको आप पक्षांतर कर दें, अगर इसकी वैल्यू निकालें d y upon d x की तो कितना हो जाएगा, ये कर रहे हैं आप टू वाई और b square d y upon d x बराबर माइनस का two x upon a square और ये two y upon b square गुणे में है तो ये भाग हो जाएगा। So d y upon d x बराबर ले रहे हैं माइनस का two x upon a square गुणे पलट जाएगी चीज बी स्क्वायर अपॉन वाई। तो यहाँ से सिंपली दो से दो कैंसिल आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं भाई d y upon d x बराबर माइनस का b square upon a square and ये बना एक्स अपॉन वाई। अब कुछ नहीं करो, देखो चूंकि अचर पद आपको हटाना है, ध्यान रखना इस बात को, आर्बिट्री कांस्टेंट यानी अचर पद जो है वो आप हटाते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे एक्स और वाई इसका पक्षांतर कर लीजिए। तो ये चीज़ यहाँ आएगी तो आएगी वाई अपॉन एक्स इंटू का d y upon d x बराबर माइनस का b square upon a square. अब मैंने आपसे कहा दो बार आपको अवकलन करना है तो अवकलन कर दीजिए। तो यहाँ पर इस वाली जगह तो आपका फर्स्ट सेकंड रूल लग जाएगा, तो यहाँ से कितना निकल के आएगा कि y अपॉन एक्स बाहर निकालते हैं, d upon d x and ये हो रहा है y upon d x plus d y upon d x को बाहर निकाल लीजिए, इंटू में d upon d x, y upon x में फर्स्ट सेकंड रूल लगा देंगे सिंपली, और यहाँ पर ले रहे हैं d अपॉन डी एक्स और माइनस का b square upon a square, तो ये जीरो हो जाएगा चरपद के लिए। तो यहाँ पर कह रहे हैं y अपॉन एक्स इंटू का d two y upon d x square और plus d y upon d x into, यहाँ पर फर्स्ट सेकेंड रूल अंश हर वाला रूल लगाना है, तो क्या होता है कि हर को बाहर रखेंगे, अंश का अवकलन d y upon d x minus अंश को बाहर रखेंगे, हर का अवकलन करेंगे तो एक्स का अवकलन हो जाएगा वन अपॉन में जो हर है उसका हम वर्ग कर देते हैं इस तरीके से, और यहाँ तो निकल आएगा जीरो। ठीक है, अब कुछ नहीं, एक काम कर लीजिए, सबसे पहले तो लासा ले लीजिए। तो यहाँ पर आपने लासा लिया एक्स स्क्वायर का, तो एक्स स्क्वायर का यहाँ पर गुणा होगा और यहाँ पर है y अपॉन एक्स इंटू का d two y upon d x square plus यहाँ है d y upon d x और ये अंदर है x d y upon d x minus का वाई बराबर है जीरो। ठीक है, तो ये हर है और पक्षांतर करेंगे तो गुणा हो जाएगा तो जीरो आ जाएगा यहाँ से। और यहाँ आप कह रहे हैं, देखो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, ये इस x से एक ये x सिंपली कट गया, तो यहाँ तो x का गुणा करने पर x y and d two y upon d x square मिल जाएगा, plus d y upon d x का गुणा करेंगे तो आएगा x इंटू में d y upon d x का होल स्क्वायर और माइनस का y into d y upon d x बराबर जीरो। तो सिंपली यही आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, और इसमें कुछ करने के लिए रह नहीं गया, तो यही आप कह देंगे कि अभीष्ट अवकल समीकरण है। ठीक है, अभीष्ट, अभीष्ट अवकल समीकरण है। ठीक है, अभीष्ट अवकल समीकरण है, तो ये भैया हो जाएगा आंसर। ठीक है, तो इस तरीके से करना था, ध्यान रखिएगा ये सवाल इतना आंसर आपका आ जाए। आगे बात करते हैं और आपको उदाहरण नंबर सात दे रहा है कि x अक्ष को मूल बिंदु पर स्पर्श करने वाले वृत्तों के कुल का अवकल समीकरण ज्ञात कीजिए। अब जरा ध्यान दो, जो आपका वृत्त है वो x अक्ष को मूल बिंदु पर स्पर्श कर रहा है, ठीक है, और वृत्त की बात कर रहे हैं, तो सबसे पहली बात आपको वृत्त का समीकरण पता होना चाहिए। ठीक है, तो अभी वृत्त का समीकरण क्या होता है, ठीक है, यदि, यदि केंद्र एच के तथा त्रिज्या ए है तो वृत्त का समीकरण, वृत्त का समीकरण, ठीक है, तो भाई वृत्त का समीकरण जो होता है आपका x माइनस एच का whole square plus y minus k का होल स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर। ये तो हो गई फॉर्मूले की बात जो आपको याद रखना है, आपने कक्षा 11 में चैप्टर नंबर 11 में सीखा था, ठीक है। अब यहाँ बात कर लेते हैं केंद्र क्या रहेगा, त्रिज्या कितनी रहेगी। तो देखो एक्स अक्ष को मूल बिंदु पर स्पर्श करने वाले, तो देखो ये जो वृत्त है ना वो एक्स अक्ष को स्पर्श कर रहा है, याद रखिएगा। वो ये नहीं कह रहा कि जो केंद्र है वो मूल बिंदु है, ध्यान रखिएगा। अगर केंद्र मूल बिंदु हो, हो जाता तो केंद्र आप जीरो जीरो ले लेते, लेकिन यहाँ पर वो ये कह रहा है कि वृत्त जो है वो एक्स अक्ष को स्पर्श कर रहा। तो यहाँ पर हमने माना यहाँ पर ये है केंद्र, और इसको मान लिया हमने जब चूंकि वाई अक्ष के लिए जाएगा, एक्स अक्ष को स्पर्श कर रहा है, तो केंद्र हमने यहाँ पर मान लिया जीरो ए। समझना बात को, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी मान ली वो आपने ए मान ली, तो जीरो ए केंद्र हो गया और त्रिज्या ए मान ली, ठीक है। त्रिज्या भी हमने ए, त्रिज्या भी यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी ए ले ली, तो केंद्र हो जाएगा एक्स अक्ष पर, एक्स अक्ष के लिए तो कुछ नहीं टच कर रहा था, एक्स अक्ष के लिए जीरो हो जाएगा, और वाई के लिए हमने ले लिया उतना ए, समझना बात को, वाई के लिए हमने ले लिया ए। तो यहाँ से आप कितना रखेंगे फिर इसमें रख दें, केंद्र हो गया जीरो ए और त्रिज्या हो गई ए। तो यहाँ से यदि केंद्र, केंद्र है आपके पास जीरो ए और त्रिज्या, त्रिज्या है ए। अब बहुत से स्टूडेंट इस बात पे कंफ्यूज रहते हैं कि सर तीन लाइन और दो लाइनें कब खींची जाती है, एक स्टूडेंट ने मुझसे पूछा था, तो मैं आपको अगर बता दूं तो तीन लाइनों खींचने का मतलब है वो बिंदु को बता रहा, किसको बता रहा, बिंदु को बता रहा, और दो लाइनों का अर्थ होता है बराबर का निशान, ठीक है। तीन लाइन का अर्थ है वो हम बिंदु की बात कर रहे हैं। तो अगर हम यहाँ पर रख देते हैं तो ये कितना निकल के आएगा भाई, एच की वैल्यू तो जीरो यानी एक्स, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर सीधा सीधा वृत्त का समीकरण, यहाँ पर आप लिख सकते हैं वृत्त का समीकरण, ठीक है। सो वृत्त का समीकरण कितना, x minus zero square plus y minus a square बराबर ए स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा x square plus y square plus a square minus का टू ए वाई बराबर ए स्क्वायर। यहाँ सिंपली ए स्क्वायर से आप ए स्क्वायर कैंसिल आउट कर सकते हैं, और अचर पद कितने हैं, एक अचर पद है, तो यहाँ से जो अवकल समीकरण आपको बनाना है वो एक कोटि का अवकल समीकरण यहाँ से आप क्रिएट कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ये निकल रहा है x square plus y square बराबर टू ए वाई का पक्षांतर करते हैं तो ये टू ए वाई हो जाएगा। और ए की अगर आप यहाँ वैल्यू निकाल लें कि आगे आपको ए की वैल्यू रखनी पड़ेगी, ठीक है, तो ए की वैल्यू यहीं से निकाल लेते हैं। तो यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x square plus y square upon x square plus y square upon two y, ठीक है। अब इसका आप अवकलन कर देते हैं अगर, तो यहाँ से हो जाएगा टू एक्स और x square two x and x के सापेक्ष कर रहे हैं, वाई स्क्वायर का हो जाएगा टू वाई इंटू का d y upon d x और बराबर टू ए वाई है तो ये टू ए और वाई का हो जाएगा d y upon d x, ठीक है। सो दो कॉमन निकाला, दो कॉमन निकाल लिया, x plus y d y upon d x बराबर टू ए की वैल्यू रख रहे हैं यहाँ पर x square plus y square upon two y into का d y upon d x और सिंपली ये दो से दो आपने काट दिया, ठीक है। और टू वाई का पक्षांतर कर लो तो ये हो जाएगा x plus y and d y upon d x है और यहाँ पर आपने टू वाई के गुणा करा दिया और ये है x square plus y square and d y upon d x, ठीक है। तो अब यहाँ पर d y upon d x को अगर कॉमन निकालने की बात कर लेते हैं तो कुछ नहीं, टू वाई के अंदर गुणा करा है तो two x y plus two y square and d y upon d x बराबर में x square plus y square and d y upon d x, ठीक है। इस चीज़ का पक्षांतर कर लेते हैं क्योंकि d y upon d x common निकालें तो टू एक्स वाई बराबर x square plus y square and d y upon d x minus का two y square d y upon d x, ठीक है। सो टू एक्स वाई बराबर d y upon d x common निकाल लिया तो अंदर कितना बचना ये x square plus y square minus का two y square. So two x y बराबर d y upon d x and ये हो रहा है एक्स स्क्वायर माइनस का वाई स्क्वायर। तो यहाँ से आप कह रहे हैं भाई d y upon d x, d y upon d x two x y upon x square minus y square, ये हो जाएगा अभीष्ट अवकल समीकरण, ठीक है। यहाँ पर आप कह सकते हैं कि अभीष्ट अवकल समीकरण है, ठीक है, अवकल समीकरण है, ये हो गया आंसर, ठीक है ना। तो इस तरीके से करना था, ध्यान रखिएगा, बढ़िया सवाल था इस तरीके से। उदाहरण नंबर आठ की बात करते हैं। आपको कह रहा है कि ऐसे परवलय के कुल को निरूपित करने वाला अवकल समीकरण ज्ञात कीजिए जिनका शीर्ष मूल बिंदु पर है तथा जिनका अक्ष धनात्मक एक्स अक्ष की दिशा में है। तो ये आपका है सवाल, ठीक है। अब ध्यान दो, यहाँ पर सवाल ये कह रहा है कि परवलय के कुल को निरूपित करने वाला आपको अवकल समीकरण चाहिए, ठीक है ना, और ऐसा परवलय जो एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में है, मतलब जिसका मुख जो है वो एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा की ओर खुल रहा है, ये आपका है। तो आपने कक्षा ग्यारह में चैप्टर नंबर ग्यारह में जो परवलय है वहाँ पर आपको बताया जाता है, वृत्त, परवलय, दीर्घवृत्त, अधिपरवलय, ये सारी चीज़ें वहाँ पर समझाई जाती हैं, ठीक है। तो भाई परवलय का समीकरण जो एक्स की धनात्मक दिशा की ओर है, कुछ इस तरीके से होता है आपका परवलय, एक्स की धनात्मक दिशा में। समीकरण क्या होता है, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स, ठीक है, याद है आपको। तो यहाँ से अब देखो कितने कांस्टेंट है, एक कांस्टेंट है, तो जो अवकल समीकरण होगा उसकी कोटि कितनी होगी, एक कोटि होगी। इसका मतलब आपको एक बार अवकलन करना है और एक बार अवकलन करना है, और यहाँ पर ध्यान रखना है ए की वैल्यू आपको बाद में रखनी पड़ेगी, तो ए का मान कितना निकालेंगे यहाँ से, y square upon four a. अच्छा, अगर इसका आपने एक बार अवकलन किया तो कितना निकल के आएगा, two y and d y upon d x बराबर फोर ए निकलेगा, क्योंकि एक्स का तो वन हो जाएगा, and two y d y upon d x बराबर फोर ए वैल्यू आप रख रहे हैं फोर, यहाँ पर फोर एक्स आएगा, ठीक है। ए बराबर कितना आएगा, y square upon four, y square upon four x, ठीक है। तो यहाँ पर आप रख रहे हैं ए बराबर y square upon four x, so simply ये फोर से और ये फोर कैंसिल आउट कर रहे हैं, और यहाँ पर आपने कहा कि भाई two y d y upon d x बराबर वाई स्क्वायर अपॉन एक्स। अच्छा, टू वाई को पक्षांतर कर लो, सो गुणे में है हो जाएगा भाग, d y upon d x बराबर y square upon two x x into two y, ठीक है। कितना निकल के आएगा ये एक्स इंटू का, यहाँ पर हम कर सकते हैं सिंपली टू वाई, ठीक है। तो ये हो जाएगा d y upon d x बराबर वाई से हम एक वाई कैंसिल आउट कर सकते हैं, एक वाई से, तो ये ऊपर बच रहा है वाई अपॉन में बचा टू एक्स, ठीक है। कैची गुणा कर लीजिए तो ये निकल के आएगा two x d y upon d x बराबर वाई, ठीक है। और अगर हम इसको पक्षांतर कर लेते हैं, किस चीज़ को, इस सिस्टम को अगर पक्षांतर किया तो इस सिस्टम को पक्षांतर करने पर यहाँ क्या बचेगा, जीरो बचेगा। अब इस पूरे के पूरे सिस्टम को ये प्लस का उस तरफ लेके जाएंगे तो माइनस का हो जाएगा, और ध्यान रखिएगा जीरो बचेगा, एक नहीं लिख दीजिएगा वरना गलती कर देंगे आप, ठीक है। हाँ, गुणे या भाग में ले जाते हैं तब जाके आप एक लिखते हैं, लेकिन जब प्लस माइनस में लेके जाएंगे तो जीरो आएगा। तो ये हो जाएगा y माइनस का two x and d y upon d x. तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि y माइनस का two x d y upon d x बराबर जीरो, या फिर आप y का पूरे में गुणा कर दीजिए। अगर y का पूरे में गुणा करते हैं तो ये निकल के आएगा वाई स्क्वायर माइनस का two x y d y upon d x बराबर जीरो। तो इतना भी आप बोल सकते हैं। तो ये हो जाएगा अभीष्ट अवकल समीकरण है, अभीष्ट अवकल समीकरण है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से था। तो इस तरीके से आपका उदाहरण नंबर आठ भी लग गया बेहतरीन तरीके से, मजा आ गई होगी, मौज कर दिया होगा। तो जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए, जीत की खातिर ऐसा जुनून चाहिए। जीतना है और उसके लिए जुनून चाहिए। ये आसमां भी आएगा जमीन पर, बस इरादों में ऐसी गूंज होनी चाहिए। आपके इतने इरादे मजबूत हो कि आसमां भी गूंज उठे आपकी वाहवाही से। बस मजा आ जाए, मौज आ जाए, इस तरीके से काम कीजिएगा। और वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसके अलावा मिलेंगे अगले वीडियो में।
तो इस प्रकार से यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। उम्मीद है, आशा है, होप है यह वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा और कोई भी समस्या नहीं रही होगी। यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑल सेलेक्ट जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि कोई भी वीडियो अगर आता है आप बेल नोटिफिकेशन को ऑल सेलेक्ट करे रहेंगे तो कोई भी वीडियो आने पर उसका नोटिफिकेशन, उसका अपडेट आपको तुरंत के तुरंत मिल जाएगा और आपकी कोई भी क्लास मिस नहीं होगी। इस बात को ध्यान रखिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। यदि आपको वीडियो बहुत ही ज्यादा अच्छा लग जाता है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट्स करना मत भूलिए। कमेंट्स करके ये बताइए कि आपको ये जो कोर्स मिलते हैं ये आपके लिए कितने ज्यादा यूजफुल साबित होते हैं। इसके अलावा यदि आप डायरेक्ट मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो XPclasses का खुद का ऐप उपस्थित है प्ले स्टोर में, जाइए वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं या लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो लाइव क्लासेस के लिए हमारे ऐप को डाउनलोड जरूर कीजिए, वहां पर आपको फ्री पीडीएफ सॉल्यूशन, नोट्स और डाउट क्लियरेंस कराए जाते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। तो मिनिमम प्राइस पर और मिनिमम फीस पर आप उस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत ही मिनिमम से मिनिमम आपकी फीस रहती है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो आगे बढ़ते हैं और साथ ही यदि आप हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के हैंडल को फॉलो करना चाहते हैं तो फॉलो भी कर सकते हैं, जैसे कि Facebook, Telegram, Twitter and Instagram. यहाँ पर आप हमसे पर्सनल बात भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होती है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे सभी के। एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।